हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने ही चैनल में स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे सातवें चरण से बहाली से संबंधित तमाम बातें होगी, बीएसईबी को लेकर बातें होगी जो जिन्होंने उन्होंने नोटिस जारी की है। साथ ही साथ मुख्यमंत्री ने सातवें चरण को लेकर जो घोषणा कर दी है उन तमाम बिंदुओं पे हम लोग विस्तृत चर्चा करेंगे। वीडियो छोटी होगी लेकिन काफ़ी महत्वपूर्ण होगी। हमली रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। आप सभी को दोस्तों ज्ञात है कि पिछले कई दिनों से सातवें चरण को लेकर गतिविधियां तेज हैं, सरगर्मी हैं। फरवरी का महीना काफ़ी उत्सुकता भरी रहने वाली है। बीएसईबी के माध्यम से एसटीटी को लेकर, stet को लेकर जो जारी की गई है नोटिस, उनके बारे में इस वीडियो में बात होगी। और साथ ही शिक्षा विभाग की जो बैठक होने वाली है, अपर मुख्य सचिव की जो भी बैठक होने वाली है और उन्होंने जो समीक्षा करेंगे, उन सभी बिंदुओं की चर्चा इस वीडियो में होने वाली है। तो सीधे वीडियो की तरफ रुख करते हैं जो हमारे मुख्य बिंदु हैं। आप देख सकते हैं मामला है ये समाधान यात्रा के दौरान किशनगंज में जीविका दीदी से भेंट करने के दौरान उनसे जब सवाल पूछा गया तो उन सवाल के जवाब में, अभ्यर्थियों के मांग पत्र के जवाब में उन्होंने कहा कि राज्य में जल्द ही बड़े पैमाने पर शिक्षकों की होगी बहाली। और जब ये मुख्यमंत्री शिक्षा मंत्री के साथ ये बयान दे देते हैं और शिक्षा मंत्री जो फ्रंट पे आकर मीडिया के सामने इसके बाद बड़ी कॉन्फिडेंस और आत्मविश्वास के साथ कहते हैं कि अब हम जल्द शिक्षकों की जो बहाली होगी वे बड़े पैमाने पर करेंगे। मुख्यमंत्री का ये बोलना, शिक्षा मंत्री को उत्साहित करना और ये तमाम बातें जाहिर कर रही है कि अब बहाली में ज़्यादा लेट नहीं है। तमाम बातें हुई ये तब जब शिक्षक अभ्यर्थियों के द्वारा अपनी मांग पत्र सौंपा गया तो उन उसके बाद मीडिया के सामने मुख्यमंत्री ने यह बयान दिया कि राज्य में जल्द ही बड़े पैमाने पर शिक्षकों की होगी बहाली। और इस शिक्षक की बहाली न जाने कितने युवाओं के सपनों को पूरा करेगी, कितने राजनीतिक आंकड़े बदल जाएंगे, इसके बाद चुनाव की रूपरेखा बदल जाएगी अगर ये बहाली होती है तो। दोस्तों, लाखों अभ्यर्थी जो बेरोजगार पड़े हैं, उम्मीद में हैं कि शिक्षक बहाली कर जो होगी उसमें हमें एक छोटी सी अदद नौकरी जो मिल जाएगी, जो जीवन यापन एक मीडियम क्लास फैमिली के लिए सुखद के जीवन का साधन साबित होगा। तो ये काफ़ी अहम है कि जल्द बड़े पैमाने पर शिक्षकों की बहाली हो। आगे अगर नेक्स्ट न्यूज़ के बारे में बात करेंगे सभी को, तो यहाँ पे आप दोस्तों आप देख सकते हैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा जो जारी किया गया विज्ञप्ति, बीएसईबी ने वाणिज्य संकाय के लिए stet stet की आवेदन भरने की तिथि जो घोषित किया था उसके बारे में अब यहाँ पे कुछ एडमिट डमी एडमिट कार्ड की बात की जा रही है कि अब बीएसईबी ने एक विज्ञप्ति जारी करके यह कहा है कि डमी एडमिट कार्ड डाउनलोड अब आप सभी अभ्यर्थी कर सकते हैं जो कॉमर्स संकाय से है। तो कॉमर्स संकाय वाले जो भी हैं इसको ध्यान से सुनिएगा, एक से दो मिनट लगेगी। तेरह फरवरी 2023 तक डमी एडमिट कार्ड आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी stet 2022 में सम्मिलित होने वाले आवेदकों का डमी प्रवेश पत्र यानी एडमिट कार्ड समिति की वेबसाइट पर अपलोड रहने, ऑनलाइन त्रुटि संशोधित करने एवं परीक्षा शुल्क जमा करने के संबंध में आवश्यक सूचना है। एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि समिति की विज्ञप्ति संख्या पी आर एक स्लैश दो हज़ार तेईस एवं पी आर चौदह बट्टा दो हज़ार तेईस के आलोक में वाणिज्य संकाय के लिए माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2022 के वैसे पंजीकृत अभ्यर्थी जिन्होंने अभी तक अपना आवेदन पूर्ण नहीं किया है तथा परीक्षा शुल्क जमा नहीं किया है, वे समिति की वेबसाइट पर secondary dot Bihar board online dot com पर अथवा Bihar board online dot Bihar dot gov in के लिंक पर दिनांक पाँच दो दो हज़ार तेईस से आठ दो दो हज़ार तेईस तक अपना आवेदन पत्र भर सकते हैं एवं परीक्षा शुल्क जमा कर सकते हैं। कीप पेशेंस रखिए और इसको सुनिए, कहीं आपसे कोई त्रुटि ना हो जाए, कहीं मिसअंडरस्टैंडिंग ना हो जाए। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको प्रतिदिन शिक्षा विभाग से जुड़ी सारी अपडेट जो है मिलती रहें। उक्त परीक्षा में आवेदन पत्र भरने वाले आवेदकों का डमी एडमिट कार्ड जो है समिति के website secondary dot Bihar board dot online dot com पर है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। दस दो दो हज़ार तेईस से तेईस दो दो हज़ार तेईस तक डमी एडमिट कार्ड उपलब्ध रहेगा और संबंधित आवेदक उक्त अवधि में अपना डमी प्रवेश पत्र डाउनलोड करना सुनिश्चित करेंगे। तीसरे नंबर पे ये कहा जा रहा है कि यद्यपि कि डमी प्रवेश पत्र आवेदकों द्वारा ऑनलाइन आवेदन में दी गई सूचनाओं के आधार पर जारी किया गया, फिर भी डमी प्रवेश पत्र में अगर किसी भी प्रकार की त्रुटि हो तो ध्यान से सुनिएगा, किसी भी प्रकार की त्रुटि हो तो संबंधित आवेदक अपने यूजर आईडी एवं पासवर्ड का उपयोग कर समिति के उपयुक्त वेबसाइट जो है लिंक पर जाके दिनांक दस दो यानी आज से पाँच दिन तक समय है, तेरह दो दस दो से और तेरह दो तक डमी प्रवेश पत्र में मुद्रित विवरणों का त्रुटि सुधार कर सकते हैं। यानी आपसे कोई भी अगर मेल की जगह फीमेल हो, डेट ऑफ बर्थ गलत हो या नेमिंग में स्पेल गलत हो तो आप 10 से 10 फरवरी से 13 फरवरी तक सुधार कर सकते हैं। डमी प्रवेश पत्र के सुधार के क्रम में जिन आवेदकों के कोटि में परिवर्तन होता है तो उन्हें परिवर्तित कोटि के लिए निर्धारित शुल्क की राशि भुगतान करना होगा। आप अगर कुछ कैटेगरी के हैं जैसे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या दिव्यांग कोटि के आवेदक कोटि के सुधारोपरांत अन्य कोटि में चले जाते हैं तो उन्हें उस कोटि के लिए निर्धारित शुल्क के अंतर राशि दो सौ रुपये ऑनलाइन विधि से दिनांक तेरह फरवरी 2023 तक जमा करना होगा, अन्यथा मूल प्रवेश पत्र निर्गत नहीं होगा। तो ध्यान से आपने ये सुना और अगर ऐसा है तो आप जल्द से जल्द सुधार कर लें। जिन आवेदकों द्वारा ऑनलाइन आवेदन जमा किया गया है किंतु परीक्षा शुल्क जमा नहीं किया गया है, वैसे आवेदकों की सूची समिति की उक्त वेबसाइट वेबसाइट पर उपलब्ध है।
और छठा और अंतिम बातें हैं कि दिनांक 13 फरवरी 2023 के बाद किसी भी प्रकार की त्रुटि सुधार का दावा मान्य नहीं होगा तथा उक्त तिथि के पश्चात परीक्षा शुल्क लंबित रहने की पूर्ण जवाबदेही आवेदक की होगी, परीक्षा नियंत्रक। तो ये कुल एस जो डमी एडमिट कार्ड है संकाय का, कॉमर्स संकाय का, उनसे संबंधित ये खबर थी। अगर नेक्स्ट खबर की बात करें तो अपर मुख्य सचिव ने की रीट याचिका के मामलों की समीक्षा और प्राथमिकता के आधार पर मामलों का निपटारा होगा। उन्होंने बड़ी गहनता और बड़ी गंभीरता के साथ यह बात कही है कि शिक्षा पदाधिकारी की बैठक बुलाने को भी उन्होंने कहा है। और उन्होंने साथ ही साथ यह भी कहा कि अपर मुख्य सचिव ने मैट्रिक परीक्षा के बाद जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय के औपचारिक निरीक्षण का निर्देश दिया और निदेशक प्रशासन को आदेश जारी करने को कहा। उन्होंने मैट्रिक परीक्षा के बाद विधानमंडल का बजट सत्र शुरू होने के पहले जिला शिक्षा पदाधिकारी एवं क्षेत्रीय उपनिदेशक की बैठक बुलाने को भी कहा है। और साथ ही साथ शिक्षा विभाग प्राथमिकता के आधार पर कोर्ट के मामलों को निपटाएगा। विभाग के अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार सिंह ने विभाग के वरीय अधिकारियों के साथ रीट याचिका अवमाननावाद के मामलों पर विस्तार से विचार विमर्श किया। इसमें लगभग पैंसठ सौ मामले की समीक्षा की गई है और ये विश्वविद्यालय से संबंधित भी कुछ खबरें हैं। अपर मुख्य सचिव ने सेवांत लाभों एवं सेवाओं से संबंधित मामलों का सर्वोच्च प्राथमिकता प्राथमिकता देने को कहा है। और अगर बैठक में प्राथमिकता शिक्षा निदेशालय की बात करें तो वहाँ दो सौ बिरासी अवमाननावाद और दो हज़ार दो सौ दस रीट याचिका, माध्यमिक शिक्षा निदेशालय के इक्यानवे अवमाननावाद और तेरह सौ इकतीस रीट याचिका, उच्च शिक्षा निदेशालय के तीन सौ चौरासी अवमाननावाद और आठ सौ बिरासी रीट याचिका, प्रशासन निदेशालय के सात अवमाननावाद और चौंतीस रीट याचिका, विशेष निदेशक के अवमाननावाद और नौ सौ बिरानवे रीट याचिका, जन शिक्षा निदेशालय के अवमाननावाद और एक सौ इक्यानवे रीट याचिका वगैरह। आप डिटेल्स देख सकते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है कि इसकी गंभीर तरह से इस पर बात की गई है और विस्तृत चर्चा की है। कुल मिलाकर कहा जाए तो मुख्यमंत्री का यह बयान कि जल्द से जल्द क्या होगी, बड़े पैमाने पर शिक्षकों की बहाली होगी, एक महत्वपूर्ण मायने रखती है मुख्यमंत्री के द्वारा यह कहा गया है। और जो कॉमर्स संकाय से हैं उनका stet जो है 2022 का डमी एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। बात यह भी हो रही थी कि stet 2023 भी आने वाली है, लेकिन अब तक इसकी कोई भी चर्चा नहीं हुई। इसके संबंध इससे संबंधित कोई भी जानकारी मिलती है तो आपसे ज़रूर साझा करेंगे। दोस्तों, आप हमारे केवल सब्सक्राइबर नहीं है, फैमिली मेम्बर है, जैसे हम हमेशा से कहते आए हैं। तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब बटन प्रेस करें ताकि हमें हौसला मिलते रहे और हम वीडियो बनाने के लिए तत्पर रहें। धन्यवाद।